हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। प्यारे बच्चों, आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही रोचक कहानी लेकर आई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं।
टोपी बेचने वाला और बंदर। एक बार की बात है, एक गांव में एक टोपी बेचने वाला आया। एक दिन जब वो टोपियां बेच चुका था तो बहुत थक गया। उसने एक पेड़ के नीचे थोड़ी देर आराम करने के बारे में सोचा और थोड़ी ही देर में उसे नींद आ गई। पर जिस पेड़ के नीचे वो सोया था, उसी पेड़ के ऊपर बहुत सारे बंदर बैठे हुए थे। तभी उन बंदरों की नज़र उस टोपी बेचने वाले पर पड़ी। उन्होंने देखा टोपी बेचने वाला तो सो रहा है। तभी उनमें से एक बंदर ने कहा, ए दोस्तों, देखो ना, देखो देखो, कितनी प्यारी प्यारी टोपियां हैं, चलो ना लेने चलते हैं। और सारे बंदर नीचे उतर आए। सभी बंदरों ने टोपी वाले की टोकरी से टोपियां ली और पहन ली। हा हा, कितनी रंग बिरंगी टोपियां हैं, कितनी अच्छी लग रही हैं। फिर वो दोबारा पेड़ पर चढ़ गए। जब टोपी वाला जागा तो वह अपनी खाली टोकरी देखकर चकित रह गया। हाँ, मेरी टोपियां कहाँ गई? मेरी टोपियां किसने चुरा ली? मेरी टोपियां, मेरी टोपियां। वो ये देखकर हैरान रह गया कि उसकी सभी टोपियां बंदरों ने पहन रखी थी। ए बंदरों, मेरी टोपियां वापस करो, अभी के अभी सारी टोपियां वापस करो। तुम्हारी टोपियां? हम्म, ये तो अब हमारी हैं, हम तो नहीं देंगे तुम्हें। और सभी बंदरों ने ऐसा कहकर उसकी नकल उतारना शुरू कर दिया। ये देखकर टोपी वाले को एक उपाय सूझा और उसने झट से अपनी टोपी हवा में उछाल दी। ये देखकर बंदरों ने भी अपनी टोपियां हवा में उछाल दी। फिर टोपी वाले ने अपनी टोपी जमीन पर फेंक दी। ये देखकर बंदरों ने भी अपनी टोपियां जमीन पर फेंक दी।
ये हुई ना बात। अब जल्दी से टोपी वाले ने टोपियां अपनी टोकरी में डाली और वहां से चला गया।
तो प्यारे बच्चों, हमें इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि संकट के समय ठंडे दिमाग से सोचने पर उपाय मिल ही जाता है। आशा है आप सभी को यह कहानी पसंद आई होगी। धन्यवाद।